वेल आज इस वीडियो में आप लोगों को सीखने को मिलने वाला है वो सीक्रेट जिससे आप कॉमडिटी मार्केट के अंदर और बहतर परफॉर्म कर पाएंगे अगर आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेटर बनना चाहते हैं अपने प्रॉफिट्स को बढ़ाना चाहते हैं तो क शुरू करते हैं बहुत सारे लोग जानने को उत्सुक होंगे बहुत सारे लोगों को आप यह भी दिमांग में लेके चलिएगा कि वो नए है कॉमेडिटी मार्केट के अंदर तो दोनों ही लोगों को जो चाहे प्रोफेशनल है और चाहे बिगनर्स हैं दोनों को इस वीड चाहूंगा जब मैं इस बजार में 2004 में इंटर किया था तो मेरा पहला सौधा इसी एक्षेंज पर था यानि मैं सोया बीन में काम करता था रिफाइन सोया में काम करता था तो मुझे किसी ने बोला था कि यह यह फलाना रेट पर बाय कर ले एक दो सौधे अच्छे गए ती मैं वाला फोन उठाने रहा है दस बार फोन करो तो एक आद बार फोन उठा रहा है और कह रहा है कि मैं आपस फोन करता हूं उठाना बंद कर दिया उस सौधे में मैंने जितना भी पैसा कमाया था यह जो भी कैपिटल इंफ्यूस की थी और 2004 और पांच के दौर में वह सारी जिरो हो गई उस दिन मैंने कजम खाली थी कि अब मुझे किसी को फोन करके नहीं पूछना है और वो दिने और आज का दिन मैंने कभी किसी को फोन करके नहीं पूछा कोशिश करी सीखने की लेट हुआ आप लोगों के पास तो बहुत सारे साधने जल्देली सीखने के इतने उस समय वो समय है और आज का समय है मैं फिर जब मैं मुझे डिफिकल्टी का हिसास हुआ तो मैंने सोचा कि क्यों ना अपने लोगों को हेल्प की जाए किसी को और को किसी को फोन ना करना पड़े तो मैं यहां पर हर वो चीज़ देने की कोशिश करता हूं जिससे आप लोग अच्छे इंवेस्टर अच्छे ट्रेडर बन जाए चलिए मैं अपने टॉपिक पर वापस आता हूं बाजार जब 9 बजे ऑपन होते हैं उसके बाद 7 बजे तक तो आप देखिए बजार जब सुबहे 9 बजे ऊपन होते हैं उसके बाद 7 बजे तक 6 बजे के आसपस तक एक्टम रहते हैं और 6 बजे के बाद मार्केट खुलता और 7 बजे के आसपस डेटा रिलीज होते हैं जैसा प्रीवेस वीडियो में मैंने बताया था आप लोगो कि नवंबर से मार्च एंड तक बाजार ग्यारा पच्पन तक बंद होते हैं तो यह थोड़ा डेटा के शेडूल भी चेंज जाते हैं पहले जो सेड़षेट एंड है जो लोग पारिटिसिपएट नहीं कर सकते हैं वह यहां पर मतर सकते हैं यहां पर यहां पर यह भी बताना चाहूंगा कि यहां पर भी सारे options trade होते हैं जैसे अपने प्रिविएस वीडियो में बात किये थे crude oil का options trade होता है natural gas का options trade होता है gold silver के भी होते हैं लेकिन gold में liquidity कम होती है तो दूसरा advantage मुझे लगता है कि जिनकी कम पूंजी है जैसे कि 10-20,000 रुपई से भी कामकाज करना है तो crude के 10-15,000 रुपई के margin में भी option trade बढ़िया बन सकते हैं लेकिन यहां पर एक बात मैं जरू कहना चाहूंगा कि अगर आप लोग option में trade बना रहे हैं commodities में तो purely इंट्रा commodity market का यह है कि यहां से global market को भी analyze किया जा सकता है in fact मेरा समझना है कि सारे market interconnected है मैं आप लोगों को वह भी चार्ट के साथ दिखाने की कोशित करूँगा कि हमने past में कैसे-कैसे events देखे हैं कैसी-कैसी volatility trigger हुई उनकी वज़े से तो मैं आप लोगों को पिछले साल के जब हमार पर देखिए बाजार का भाव करीब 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 6100 के चलता था और करीब 6-6 हफतों के अंदर यह बजार ने दस हजार पॉइंट टच कर दिया था अल्मॉस्ट 9999 का हाई पोस्ट किया था दस हजार के लगबग लगबग उसके आगे के forward contract 10,000 के पार भी चले गया थे लेकि आप लोगों के यह समझ में हाल जाता है कि बजार में कुछ रहा है कुछ हल चल रही है तो मार्केट में कैसे global बहुत जदा तूड़ जाता है कि दूसरे मार्केट में भाग गया तो हमारा निफ्टी भी भागेगा कुड़ अगर बहुत ज्यादा तूड़ गया, अभी crude oil transport में भी काम आता है petroleum product है तो अगर crude oil बहुत महंगा हो रहा है तो inflation बढ़ जाएगा inflation बढ़ जाएगा, तो stock market के valuation कम होगी क्योंकि profitability कम हो जाएगी companies की, तो यहां से सारे market interconnected हैं, तो हमें कि जैसे crude जो है वो inversely proportional है, nifty है कि अगर crude का price बढ़ेगा तो nifty का price गरेगा most of the time तो inversely proportional है, यहाँ होने की chances है, और अगर US market में अच्छा रहता है, Dow Jones बढ़ता है NASDAQ बढ़ता है, S&P 500 बढ़ता है तो हमारा nifty भी बढ़ता है और USD का भी USD को मैं आगे cover करने की कोश्च करूँ हा अभी मान लिजे की कोई data positive आते हैं जैसे US के data's release होते रहते हैं या फिर war की situation ही बन गई जो चलो war से connect करते हैं इस बात को, war की situation बन गई तो gold को usually क्या माने जाता है hedge, safe heaven hedge भी माना जाता है, safe heaven भी माना जाता है तो gold के prices यहां पर बढ़ने चालो हो जाएंगे तो हमारी जो भाई जो बहन जो घर पे gold रखती है उनके लिए वो बुरी ख़बर तो होती है no doubt, economically लेकिन उनके valuation बढ़ने लगते हैं physical assets के valuation बढ़ जाते हैं तो gold में भी हमें पता जाता है कि भाई अभी recently gold का भी चार्ट दिखाता हूँ पहले यह crude का चार्ट हमने साइट finish कर लिया इसकी volatility बढ़गी थी और की situation और 10,000 से वो वापे 7,000 की levels को touch कर गया 10,000 की वापस आता है और in fit तो यह बजार वार की situation को dictate कर रहा था कि बॉस कुछ न कुछ वहां पर खतरनाक से चल रहा है मैं आप लोगो गोल्ड में भी लेके चलता हूँ अभी recent का एक्जांपल है तो मैं मैं चाहूंगो की gold भी दिखाना आप लोगो अभी इसराइल और हमास का announcement हुआ था कि अपने पास तो लेड़ भी आती न्यूस सारी और एक और पॉइंट है बड़ा interesting पॉइंट है तो यह जब देखिए जब हमास और इसराइल का युद का न्यूस आया बहार जब चालू हुआ वहां पर तब गोल्ड के भाव यह मुझे चाड़ हमें सब बताते हैं डेट वगर क्या है October मंत में हमारे पास न्यूस आई थी जब 56,800 के आसपस बोल्ड चल रहा था जी अब वहां से जब न्यूस आई तो यहां पर से आपने कहा कि गोल्ड वगर में भी रिलेशन क्या होता बताओ तो गोल्ड देखिए 300,000 पर खड़ा हुआ है प्लस यूएस के अगर डेटा कुछ निगटिव साते हैं निगटिव डेटा आते हैं तो यहां पर भी उसके पासिटिव इफेक्ट देखने को मिलते हैं क्यों से कोई सेफ हेवन के थ्रू हम अपने प्रॉब्लम को जस्टिफाई कर सके हैं या फिर अपने ग्रोथ को उतनी निगटिव ना दिखे जितनी दिख सकती हैं तो सेफ हेवन की तरह काम करता है गोल्ड देखिए 56,800 से 300,300 पर कड़ा हुआ है कितनी बड़ी रेली है और अभी इतनी बड़ी क्लोजिंग ने हुई है तो उस समय अगर हमारे भाई बहन जो भी है अगर कमोर्डी मार्केट में पार्टिसिपेट कियोंगे या फिर फिजिकल में भी लियोंगे तो आज तो एक्दम मौझ मार रहे होंगे और वह आज आप देख रहे होगे वीडियो जब इतनी सारी निउस देखे हुए है कि मार्केट ने बहुत बार दिया और बहुत बार उचाल भी दिया है लेकिन अल्टिमेटली आपका तो फेवरेट आगे आगेस गोल्ट आपका पसंद करते हैं तो गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहिए जब यह ऐसी कोई निउस आया त इसकी इंटेंसिटी से हमें बहुत कुछ पता चलता है जैसे जब युक्रेन और रॉस्या का वार सिचुएशन बना था तब 7888 इंफेक्ट उस दिन की जो ओपनिंग थी 10 परशंट उपर की थी कुरूड की तो आपको यह क्लियर कट पता चलता इंटेंसिटी से सिर्फ कि करेक्शन ट्रिकर हो सकते हैं मुझे रखता बटाओ कि तो आपको की इंटेंसिटी से यहां पर पता चलता है कि सीविए इसके इसके इप्लिकेशन क्या हो सकते हैं रिसेंट में जैसे हमास का भी वहार सिचुएशन हुआ था तो मैंने जैसे बीच में कहा था कि आपको एक सेटरड़े को रिलीज होती है तो इसका क्या हम ट्रेडर लोग फाइदा नियुटा पाते हैं लेकिन जो टेकनिकल कर रहा है उसको थोड़ा थोड़ा आभास होना पतल लाता है और थोड़े अनुभाव से भी होता है कि बाजार के भाव आपको इंटरनली कुछ ना कुछ जाएंगे लेकिन अनुभाव आप लोगों को पहले से कुछ ने कुछ बताता रहता है और अनुभाव आंकड़े देखकर आता है इसका रिसेंट एक्जांपल में कल का ही एक्जांपल बताना चाहूं आप लोगो कल गोल्ड कल गोल्ड ने करीब करीब 700 रुपय की रैली द कहां तक जा सकते हैं और चाहे वो टेक्निकल पैरमिटर आप लोग कुछ जैसे ट्रेंड लाइन सिखाई है पेरबॉलिक सार सिखाया बोलिंगर बैंड सिखाया उसके बेस पे आप लोग फिर भी कुछ हद तक निकाल सकते हैं सारे महारत हासिल करनी पड़ेगी वही सिक्स्टी टू 399 कितना चोटा सा है मजे की बात देखिए 150 रुपाइप अगर चलो हाईर रेंज में किसी ने लिया तो 250 पॉइंट का स्टॉप लेकिन टार्गेट देखिए 63,825 यहन्ने अल्मोस 1200 रुप है और अभी चल रही है अभी कॉल चल रही है तो कमाल की बात किया बात जाएगा हो सकता है सालों तक देखते भी नहीं लोग तो अगर फ्यूचर के भी कॉई कॉल रहें तो अपनी वेबसाइट में इसी तरह से लॉग इन करके आप लोग देख सकते हैं प्लस टेलीग्राम चैनल पे भी आप लोगों को सारी अपडेट डलते रहें अगर को स्टॉप लॉस ट्रेल हुआ अगर कोई टार्गेट चेंज हुआ वह भी सारा चीज देते रहें सपोस कभी 50% प्रॉफिट बॉक करना है उसके भी मैसेज जाएंगे स्टॉप लोगों को एक बार आप आपने हाथ पकड़ लिया तो हाथ को पूरे या फिर टार्गेट तक पकड़ की चलेंगे या फिर स्टॉप लोगों ने हमारी सर्विसेज ली हुई है उन लोगों को सारे अपडेट मिलते रहेंगे जिन लोगों को भी अडवाइजरी सर्विसेज लेनी है जो नंबर फ्लैश हो रहा है स्क्रीन पर उस पर कॉल करके आप इंक्वारी कर सकते है और सेवा का लाब उठा सकते हैं तो यह जैसे गोडले मसिक सबीकी सब्सक्राइब कर निशन के रहें होते हैं निफ्टी निफ्टी के फिए पने पास कॉलस फायर होते हैं उसके धी कॉलर होते निफ्सेज चैए चले टेली नमपर पर विजाएगा अब उन लोगों के तो यह वो लॉंग टम में और अगर कहीं कोई डाउट फुल सिचुशन रहती कि यहां पर भी प्रॉफिट बॉक कर लेना जी वैसे तो वैसे भी हम लोग कर चुके हैं तो इस तरह से चलता रहता है सारी अपडेट्स देते रहते हैं तो कहीं किसी को छोड़ा नहीं जाएगा कोई भी आएगा जुड़ेगा एक और बात मज़ी की बताता हूं कि आज तक एक भी कॉल ऐसा नहीं कि अपनी तरफ से कि अगर फायर कि जाए कि मेरा फोन उठाना बंद कर दिया था वह आस तक नहीं कि एक भी एक भी बंदा ऐसा नहीं बोल सकता और यह सारी पर यह सारे जो कॉल रिकॉर्ड से हैं वह अपनी गूगल ड्राइव में कोई भी एक्सेस कर सकता है वह परफॉर्मिन शीट में जाई है आप और उसक करते हों लेकिन मार्केट ट्रैक करना चाहिए उसका पांचवा बेनिफिट करते हैं तो आप एक्विटी मार्केट को सेक्टर वाइस कर सकते हैं जैसे क्रूड आइल में अगर वोलतिलेटी क्रूड के भाव बढ़ रहे हैं तो कहीं न कहीं एशन पेंपे एफेक्ट आएग करते हैं प्रोपोर्शन ड्रेक्ली इंवर्स लिए नहीं अगर कुडल सब क्या अलग अलग है जैसे गोल्ड और मुथर्ट फैनेंस की बात करते हैं तो मुथर्ट फैनेंस के भी स्टॉक्स की वैल्यू बढ़ जाएगी क्योंकि उसके मौड़गेस की वैल्यू बढ़ रही लिए तो जैसे यहां पर अगर कॉपर के प्राइज बढ़ते हैं बेस में कॉपर और जिंक के तो हमारे स्टॉक मार्केट की इंडूस्टी में जो भी उस सेक्टर से रेलेटेड हैं जैसे हैवल्स हो गया बजाज इलेक्ट्रिकल हो गया तो इन इन स्टॉक्स में भी चल कम रहेगी तो उस समय आप अगर कमोर्डी मार्केट को ट्रैक करते हैं तो मुझे ऐसा लगता है काफी हद तक आप अपने इंडियन स्टॉक मार्केट को भी ट्रैक कर सकते हैं तो यह तो हुई सारी अड्वांटेज की बात अब मैं आप लोगो कुछ जैसे यह वोलटाइल बहुत है जब कोई भी निउस बेस बजार बनता है तो इतना ज्यादा वोलटाइल हो जाता है कि आप अगर लिवरेज पोजिशन को इस्तमाल करते हैं तो उससे हो सकता है कि आपकी सारी कैपिटल भी नुकसान हो जाए तो इसे और आप साही का किसी एक एक्सपर्ट का हाथ लेकि आगे बढ़ना चाहिए दूसरा यह हाईली लिवरेज्ट है एक और बढ़ा डिसद्वांटेज जैसे आप एक किलो सोना लेने जाएंगे बजार में तो आप लोगों मोटा माटी 63 लाग रुपे पेमेंट करनी पड़ेगी लेकिन यह यहाँ पर भी लोग जैसे कवर ओडर का आप्शन देता है ब्रोकर कुछ कुछ ब्रोकर आइज जो कवर ओडर का ऑपशन देते हैं कि आप 301 में लो 62 बांसट और लगाओ और आपका जो भी टार्गेट और स्टॉप लोगाना पड़ता है तो यहाँ पर कवर और में पहले आप ले रहे हो यहनु आपकी एक लोट लेने की छंता थी आपने चार लोट ले लिये तो पहले ले तो पहले एक्सचेंज से बाद उसका बी इस्तेमाल के लिए तो उसकी वज़े से कुछ लोग प्रॉब्लम में आ जाते हैं तो यह बिल्कुल भी मत करिएगा जितना चादर है उतना ही पैर फैलाई है जैसे बुलिंगर बैंड वाले नहीं बजार कर लूटना तो यह एक डिसट्वांटेश जो इस्तेमाल करने देता मार्केट तो इसके कुछ डिसट्वांटेश तो मैंने आप लोगों को बता दे लेकिन डिसट्वांटेश को भी आप एडवांटेश में कर सकते हो अगर आप अपने इमोशन को और मनी पॉइंट पर इन कमोडिडीज में कब कब कहा कहा से कब किस वज़े से एफेक्ट आते हैं यह वोलटाइल होती है कब हमें सतर करना है कहां से पता चलता है तो मुझे नेक्स वीक का देखना है अब पिछले वीक का तो मुझे कोई मतलब नहीं तो नेक्स वीक में मैं हाँ पर क्लिक कर देता हूं यह देखिए यहां पर नेक्स वीक का ऑप्शन है तो यह सारे आप्शन आ जाते हैं मेरे थामने अब मुझे यह पता चल गया है कि कब कौन से डेटा आने वाले है क्रूड वाइल जो हमने डिसकस किया इसक तो मुझे आएगी क्योंकि डिटा में क्या आता है कि उनके पाते की पढ़ी पड़िए अगर इंवेंटरी बढ़की आती है तो अगर कम होके आती है तो के प्राइस भाग जाए तो वैसे डिपेंड करता है वैसे तो यूजियल टाइम अगर देखेंगे तो तो आसपस का म तो सो पॉइंट के आसपस नहीं तो देड़ सो दो सो पॉइंट के चल जाता है और रात के नौ बजाती है नौबर के बाद मार्च तक और मार्च अप्रेल के बाद यह आठ बजे शुडियूल जाती है अब यहां पर यह मुझे मंदे का पूरा प्लान आफ एक्षिन पता है क कि देटा रिलीज उन्ञाले जॉब ओपनिंग और एकोनमिक ऑप्टिमिस्ट आए इसम यह एपने मंदे के डेटा हो गया तूजिटे के टेटा बी वेडेंटे की इंट फ्राइडे की डेटा है नाच नेचल डेटा रिलीज होता है थूस्टे को अगरिध थूस्टे को जै का डेटा आएगा तो इसके वज़े से बुलियंस में बड़े फ़रक पड़ते हैं तो अभी देखिए यह एबी पी नॉन फॉर्म पेरोल का भी डेटा है च्छह बच के पैंतालिस मिनट वेटनेस देगो तो मुझे अभी से पता है कि मुझे उस टाइम पर थोड़ा अलर्ट पड़ेगा यूएस की करणसी में फरक पड़ेगा अच्छा एक और मजी की बात हमारे यहां पर यूएस डेनर तो पांच बेटक चलता है करणसी को भी कवर करूंग आगे करंसी पांच बेटक चलता है लेकिन दूसरे प्लेटफॉर्म पर यह रात में भी मूमेंट देता ह दोभाम जासे जैसे आपके दुबई दुबई एक्छेंज मी चलता रहता है यूस मार्कट में आजंटा रहता है्म और अगर सब्सक्राइफ घर बादबल बढटा है वहाँ पर इंटो přेसं तो कभी-कभी EU यह ऐसा भी होता है कि कोई एकदम खतरनाक बेकार से डिटा आ गया और यूएस डी आयनर ने अप्रिशेट कर गया अगर अप्रिशेट कर गया और अधर टक्या से अप्रिशेट कर गया तो इवेंच्वली 300 रुपे की मुमेंट हमारे इस वीडियो को कई बार देखना पड़ेगा यहां पर जो रेड रेड हैं जैसे यह पॉइंट हो गया यह थोड़े से डेंजर जोन है तो यह वेबसाइट भी हमें बता देती है कि कौन-कौन से डेंजर डेटा है और कौन-कौन से मौटरेट है एवरेज इफेक्ट देने वा पर नीचे दोन तरफ तो आपको फिर आपको जो चार्ट सिखाएं तो चार्ट से इसका फरक इमेडियेट पड़ता है उसके कितनी देर बाद पढ़ना शुरू होता है और मेरा यह बिलीव भी है नहीं लेकिन ऐसे कुछ डेटा होते हैं जो इमेडियेट कर जाते हैं लेकि पर दिखाएं तो आपको समझना पड़ेगा तो दीरे दीरे प्रैक्टिस में कि इमेडियेट एफेक्ट तो आएगा लेकिन कई बारी वह डिसकाउंट कर चुका होता है जैसे माल लीजिए अनिप्लॉयमेंट क्लेम का डेटा जो आया वह बुलियंस के लिए बहुत पॉज आम आदमी है जिसको डेटा नहीं समझ रहा जिसको टेकनिकल नहीं समझ रहा वो डेटा देखके एकदम रियक कर जाएगा शॉट पोजिटिव आ गया है उसको उपर की हदी में मालूं कहां तक जा सकता है और कई बार ऐसा होता है कि फ्रेश पोजिशन बिल्ट अप कर और यह नो डाउट प्राइज अंब समझाते हैं तो आप लोगों को टेकनिकल को भी समझना होगा और साइकलोजिकल मार्केट को बिल्ट करना पड़ेगा आपके अंदर एक टैलन्ट करना पड़ेगा जो आपको बजार का भाव आपको आंपको आटोमेटिक बताते हैं और उसके एफेक्ट होते हैं बेस मेटल्स के प्राइज में कॉपर में और जिंक में तो उन डेटा को भी धान में रखिए अब मुझे ऐसा लगता है कंजूमर लोग बहुत ज्यादा हो गया आज के लिए मुझे लगता है वीडियो काफी है तो आज तो आपको काफी कुछ सी आपको और बहतर वीडियो मिलने वाली इसी चैनल के उपर सब्सक्राइब कर लिए बैल इकन पर क्लिक कीजिए इस वीडियो को शेयर जरू कीजिएगा अगर आप नए हैं स्टॉक मार्केट में कॉमेडिटी मार्केट में तो फ्री में जाके आपको लिंक डिस्क्रिप्श झाल